हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Friends, मेरे YouTube channel economics with me में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। Friends, आज से मैं माइक्रो Economics, जिसे हम व्यष्टि अर्थशास्त्र बोलते हैं, को स्टार्ट करा रहा हूँ, जिसमें मैं एग्ज़ाम के पर्पज़ से जितने भी टॉपिक जो इम्पोर्टेंट हैं और जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वही टॉपिक यहाँ एडॉप्ट करूँगा। ये सारे ही जो टॉपिक मैं पढ़ाऊँगा या जो कुछ भी पढ़ाऊँगा वो सारा कुछ इससे रिलेटेड एग्ज़ाम में पूछा गया है। Friends, आज का जो टॉपिक है उसका नाम है मांग विश्लेषण। Friends, वैसे तो Economics जो है इसके हिंदी में टीचर बहुत ही कम मिलते हैं। मैं आपको एक ऐसा एक्सप्लेन दूँगा हिंदी में जो आपको बहुत ही सरल लगेगा और समझ आएगा। इस क्लास को देखने के बाद मांग के संबंध में आपके जो भी क्वेश्चन हैं उनका आंसर आपको मिल जाएगा। और ये वैसे तो demand analysis जो है, मांग विश्लेषण है, एक क्लास में नहीं आ सकता, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इसलिए Friends, आज मैं जो मांग विश्लेषण है उसका पार्ट फर्स्ट लेके आया हूँ। तो फ्रेंड, आइए देख लेते हैं कि मांग विश्लेषण में क्या-क्या है। तो चलिए फ्रेंड, आज की क्लास की हम शुरुआत करते हैं। Friends, माइक्रो Economics का ये बहुत ही मोस्ट टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन लगभग हर बार ही पूछा जाता है, इसलिए आप इसे बहुत ध्यान से पढ़ें। और आपकी आने वाली जब ये कंप्लीट हो जाएगा मांग, मांग, मांग सिद्धांत, डिमांड थ्योरी, उसके बाद में इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको एनालाइज करूँगा। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं मांग का नियम या मांग का सिद्धांत। Friends, मांग का नियम क्या होता है? ये नियम वस्तु की मांग की मात्रा और उसकी कीमतों में संबंध व्यक्त करता है। मार्शल के अनुसार मांग का नियम, मांग की मात्रा कीमत गिरने से बढ़ती है और कीमत बढ़ने पर घटती है। इस प्रकार ये नियम कीमत तथा मांग में विपरीत संबंध व्यक्त करता है।
Friends, कहने का मतलब ये है कि जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है, इंक्रीज होती है, तो उसकी जो मांग है वो क्या होती है, कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। जैसे फ्रेंड्स, अभी मार्केट में मान लो आपको दस रुपये के दस पेन मिल रहे हैं, तो आप जाहिर सी बात है कि जब पेन लेने जाएंगे तो दस खरीद लाएंगे। अब कल को क्या हुआ कि एक पेन सौ रुपये का हो जाए, तो फ्रेंड्स आप दस पेन नहीं खरीदेंगे, फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक पेन खरीद कर लाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जो मांग और कीमत में संबंध होता है वो विपरीत होता है। लेकिन इसकी कुछ मान्यताएं होती हैं, उस मान्यताओं को भी हम देख लेते हैं। पहली मान्यता जो है कि उपभोक्ता की रुचियों व अधिमानों में कोई परिवर्तन न हो। फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि उपभोक्ता की जो रुचि है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जैसे कि अब कोई बहुत अमीर आदमी है, वो तो सौ रुपये का पेन भी खरीद लेगा, लेकिन जिसकी आय बहुत कम है और बहुत गरीब इंसान है तो वो उसको जो है नहीं खरीद पाएगा। फ्रेंड्स, सेकंड जो मानता है उसमें बताया गया है कि उपभोक्ता की आय में परिवर्तन ना हो। कहने का तात्पर्य ये है कि जो है उपभोक्ता की जो आय है वो स्थिर रहनी चाहिए, ना तो बढ़े और ना घटे, स्थिर रहनी चाहिए। अगर उसकी आय मान लो एक दिन में सौ रुपये है तो एक दिन में सौ ही रुपये रहनी चाहिए, तभी मांग का नियम लागू होगा, अन्यथा नहीं होगा। फ्रेंड्स, तीसरा, तीसरी जो मानता है उसमें बताया कि रीति रिवाजों में कोई परिवर्तन ना हो। जो हमारे समाज में रीति रिवाज होते हैं उनमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। चौथे में बताया गया है कि अन्य वस्तु की कीमत में कोई परिवर्तन हो। फ्रेंड्स, जैसे कुछ वस्तुएं एक दूसरे से रिलेट होती हैं तो उनमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जैसे कि चाय और कॉफ़ी है, अगर चाय ज़्यादा महंगी हो जाएगी तो चाय के स्थान पर लोग कॉफ़ी यूज़ करने लगेंगे, तो वो मांग का नियम लागू नहीं होगा। पांचवी जो मान्यता है उसमें बताया गया है कि उपभोक्ता भविष्य के बारे में ना सोचे। कहने का मतलब ये है कि जैसे अभी कोई चीज़ है, मान लो दो रुपये किलो बिक रही है, अब क्या हुआ कि उसकी डिमांड, सॉरी, कीमत बढ़ गई, कीमत बहुत ज़्यादा हो गई, मान लो दो रुपये किलो थी, अभी बीस रुपये किलो हो गई। और जो समाज में लोग रह रहे हैं उन्हें ये पता चला कि ये वस्तु जो है भविष्य में या आने वाले टाइम में जो ख़त्म हो जाएगी, तो क्या करेगा इंसान, उसे हाई रेट पर भी ख़रीदेगा, हाई प्राइस पर भी ख़रीदेगा। तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे कि मांग सिद्धांत में किन किन तत्वों का विपरीत असर पड़ता है जिससे मांग का नियम लागू नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं, मांग वक्र नीचे की ओर ढालू होता है। फ्रेंड्स, जो मांग वक्र होता है, आप देख रहे होंगे कि जो मांग वक्र है ये नीचे की ओर ढालू है, डी वन डी टू ये मांग वक्र है। अब यह क्या है कि एक वस्तु की कीमत पी वन थी, जब वस्तु की कीमत P1 थी तो जो लोग थे, जो समाज था, वो Q2 वस्तु खरीद रहे थे। अब क्या हुआ, एक समय आके वस्तु की जो कीमत है वो P2 हो गई। अब क्या होगा, जब वस्तु की कीमत बढ़ जाएगी तो लोग डिमांड कम कर देंगे। जब डिमांड कम हो जाएगी तो इसका जो स्लोप बनता है डिमांड कर्व का, ये नीचे को ढालू बनता है। इसको हम कह सकते हैं कि निगेटिव होता है। फ्रेंड्स, इसका कारण क्या होता है? इसका कारण जो होता है प्रतिस्थापन प्रभाव होता है। आगे मैं इसको एनालाइज करूंगा। चित्र में एक्स अक्ष पर कीमत, चित्र में एक्स अक्ष पर कीमत और वाई अक्ष पर मांग की मात्रा दर्शाई गई है। फ्रेंड्स, यहाँ वाई अक्ष होगा, मिस्टेक हो गई थोड़ी, सही कर लें आप लोग। को दर्शाया गया है। जब कीमत P1 होती है तब मांग Q2 होती है, लेकिन जब कीमत बढ़कर P2 हो जाती है तो मांग घटकर Q1 हो जाती है। इन दोनों के बिंदु A और B को मिलाने पर जो वक्र प्राप्त होता है उसे ही मांग वक्र कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मांग वक्र है, आप इसे ध्यान से देख लें। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेता है वक्र दे के, और कभी-कभी थ्योरी में भी पूछ लेता है। तो फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। मांग वक्र में ऋणात्मक ढाल होता है, मैं आपको बता रहा था अभी, जो प्रतिस्थापन प्रभाव के कारण होता है। मूल्य में कमी के कारण प्रतिस्थापन प्रभाव हमेशा वस्तु की मांग में वृद्धि लाएगा, जिससे प्रतिस्थापन प्रभाव हमेशा ऋणात्मक रहेगा। क्या होता है कि जब प्रति प्रतिस्थापन प्रभाव होता है तो मांग में वृद्धि आएगी। जब मांग बढ़ती है तो लोग कीमत भी बढ़ा देते हैं कि लोग खरीदेंगे। तो उसकी वजह से क्या होता है कि प्रतिस्थापन प्रभाव जो होता है हमेशा ऋणात्मक होता है। फ्रेंड्स, जो अर्थशास्त्री थे उन्होंने प्रतिस्थापन प्रभाव के संदर्भ में दो प्रकार की धारणाएं प्रस्तुत की गई हैं। पहली धारणा है हिक्स का प्रतिस्थापन प्रभाव और दूसरी धारणा जो है स्लट्स्की का प्रतिस्थापन प्रभाव। फ्रेंड्स, इसमें क्या बताया गया है कि प्रतिस्थापन प्रभाव के इन दोनों धारणाओं में अंतर इस बात पर निर्भर करता है कि वस्तु की कीमत में परिवर्तन से उपभोक्ता की वास्तविक आय में परिवर्तन को उसकी मौद्रिक आय में कमी या वृद्धि करके नष्ट कर दिया जाए ताकि उपभोक्ता की आय पूर्ववत बनी रहे। फ्रेंड्स, इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आज मान लो किसी की आय सौ रुपये है, अब क्या हुआ, कल को कीमत बढ़ गई। जब कीमत बढ़ेगी तो क्या होगा, उसकी आय पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। उसके जो आय होगी वो जो जो वस्तु खरीदता है अपने जीवन निर्वाह के लिए, उनकी संख्या कम हो जाएगी। तो यह कहा गया है कि जब महँगाई आए तो आय को बढ़ा देनी चाहिए, आय को बढ़ा देना चाहिए, और जब मंदी आए तो आय को घटा देना चाहिए, ताकि आय और जो व्यय का अनुपात है वो समान रहे। फ्रेंड्स, हिक्स की धारणा में वास्तविक आय से अभिप्राय उपभोक्ता की संतुष्टि स्तर से है। हिक्स कहता है कि व्यक्ति की जो आय होती है वह, वो आय वह होती है जैसे आपने मान लो किसी चीज़ को यूज किया, किसी चीज़ का उपभोग किया, मान लो आप आ, कोई खाने की वस्तु ले लीजिए, उसका उपभोग कर रहे हैं, तो आपको उस उपभोग से जो संतुष्टि मिलेगी उसी को आय कहा है हिक्स ने। लेकिन स्लटस्की का क्या कहना है? स्लटस्की की धारणा में वास्तविक आय का अर्थ उपभोक्ता की क्रय शक्ति से है। स्लटस्की मानते हैं कि उपभोक्ता जितना भी खरीदता है वो उसकी आय है, क्रय शक्ति खरीदना ही तो होता है, जितना खरीद सकता है उसे क्रय शक्ति कहते हैं। फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं कि मांग कितने प्रकार की होती है। तो फ्रेंड्स, मांग तीन प्रकार की होती है। पहले की बात करते हैं कीमत मांग। यहाँ केवल कीमत पर ध्यान दिया जाता है, बाकी अन्य रुचि, फैशन, आय व समय तथा अन्य संबंधित स्थिर रहते हैं। कीमत मांग से अभिप्राय वस्तु की उन विभिन्न मात्राओं से है जो उपभोक्ता आय द्वारा विभिन्न कीमत स्तरों पर खरीदता है। फ्रेंड्स, कहने का तात्पर्य ये है कि यहाँ जो कीमत है केवल कीमत पर ध्यान दिया जाएगा, बाकी जो तथ्य हैं यहाँ पर उन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा, क्योंकि मैं बता चुका हूँ मांग पर बहुत सारी चीज़ों का असर पड़ता है, फैशन का, आय का, रीति रिवाज का, टाइम का, इन सब चीज़ों का असर पड़ता है। तो यहाँ हम केवल कीमत मांग जब देखते हैं तो वह कीमत पर ध्यान दिया जाता है, बाकी चीज़ों को इग्नोर किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आगे देखते हैं जो दूसरे प्रकार की मांग होती है वह होती है आय मांग, इनकम डिमांड। आय मांग से अभिप्राय वस्तु की उन विभिन्न मात्राओं से है जो आय के विभिन्न स्तरों पर उपभोक्ता द्वारा खरीदी जाती है, बशर्ते अन्य कारक यथास्थिर रहें। कहने का मतलब ये है कि यहाँ केवल आय को जरिया बनाया जाएगा, बाकी जो चीज़ें हैं जो आय को प्रभावित करती है उनको इग्नोर किया जाएगा। तीसरे प्रकार की जो मांग होती है उसे प्रत्युत्तर क्रॉस मांग कहते हैं, क्रॉस डिमांड कहते हैं। इस मांग से अभिप्राय किसी वस्तु की उन विभिन्न मात्राओं से होता है जिन्हें उपभोक्ता किसी अन्य संबंधित वस्तु की विभिन्न कीमतों पर खरीदता है, बशर्ते अन्य कारक यथास्थिर रहें। इस प्रकार क्रॉस मांग किसी वस्तु की मांग तथा दूसरी किसी अन्य संबंधित वस्तु की कीमत के बीच संबंध स्थापित करता है।
कहने का मतलब ये है कि अगर चाय महँगी होगी तो कॉफ़ी खरीद ली उसने, वो क्या हुआ, वो डाइवर्ट हो गया, तो इसको क्रॉस मांग कहेंगे। लेकिन जो मांग के नियम में अपवाद हैं वो वैसे ही रहेंगे। कहने का मतलब ये है कि जो अन्य चीज़ें हैं, फैशन हो गया, रिवाज हो गया, टाइम हो गया, वो चीज़ें यथास्थित रहेंगी। मांग के नियम के अपवाद। Friends, मांग के नियम के अपवाद में क्या बताया गया है? वह वस्तुएँ वह वस्तुएँ या स्थिति जहाँ मांग का नियम लागू नहीं होता है, मांग के नियम का अपवाद कहलाता है। ये मांग के नियम के विपरीत व्यवहार करता है। जिन परिस्थितियों या जिन वस्तुओं में मांग का नियम लागू नहीं होता है वह निम्न है। कहने का तात्पर्य यह है कि वह वस्तुएँ हैं जहाँ मांग का नियम लागू नहीं होगा। नंबर एक, गिफिन वस्तुएँ, गिफिन गुड्स। गिफिन वस्तुएँ विशेष प्रकार की निकृष्ट वस्तुएँ होती हैं जिनका नामकरण सर रॉबर्ट गिफिन के नाम पर किया गया है। इन वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होती है तो मांग में भी वृद्धि हो जाती है। इसे गिफिन विरोधाभास कहते हैं, गिफिन पैराडॉक्स पैराडॉक्स कहा जाता है। इसके अलावा निम्न स्थितियों में भी मांग का नियम लागू नहीं होता है। फ्रेंड, जैसे युद्ध की स्थिति हो गई। युद्ध की स्थिति में क्या होता है कि लोगों को पता होता है कि क्या पता युद्ध कब ख़त्म हो, और जब युद्ध होता है तो लोग घरों में रहने को मजबूर हो जाते हैं, तो वो अपने दैनिक जीवन में जो खर्चे होते हैं उनके या जो उपभोग होता है उसके लिए ऊँचे कीमतों पर भी जो है चीज़ों को ख़रीद लेते हैं। तो यहाँ मांग का नियम लागू नहीं होता है। मंदी में क्या होता है, मंदी में चीज़ें मत चीज़ें जो है उनका प्राइस जो होता है, कीमत जो होती है कम हो जाती है, लेकिन लोगों के पास क्रय शक्ति बहुत कम होती है क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता है तो वो नहीं खरीद पाते हैं। यहाँ भी मांग का नियम लागू नहीं होता है। नंबर तीन है प्रदर्शन प्रभाव। प्रदर्शन प्रभाव में भी मांग का नियम लागू नहीं होता है। जैसे कि मान लो मांग का नियम कहता है कि जब वस्तु कीमत बढ़ेगी तो मांग क्या है, घटेगी। लेकिन आपने देखा होगा हीरा होता है, डायमंड जैसे बोलते हैं, उसकी कीमत तो बहुत ही बहुत हाई होती है, लेकिन उसे खरीदते हैं। तो ये प्रदर्शन प्रभाव, ये दिखावा कह सकते हैं, प्रदर्शन प्रभाव, उसे कीमत से उसका कोई मतलब नहीं है, वह मांग का नियम लागू नहीं होता है। अज्ञानता का प्रभाव, अब किसी को पता ही नहीं है, जैसे किसी को बाजार का ज्ञान नहीं है, उसे यही नहीं पता कौन चीज़ किस भाव बिक रही है, उसे ज्ञान नहीं है मतलब मार्केट का, तो वह क्या करेगा, अज्ञानता के प्रभाव में वस्तु को महँगे दाम पर भी खरीद लेगा। सट्टा उद्देश्य, सट्टा उद्देश्य क्या होता है कि सट्टा उद्देश्य में जो है मांग का नियम लागू नहीं होता है, उसमें सस्ती और महँगी चीज़ों से कोई अंतर नहीं होता, लोग खरीदना चाहते हैं तो खरीद लेते हैं।
फ्रेंड्स, आगे देखते हैं मांग में वृद्धि या कमी, increase and decrease in demand. अब फ्रेंड्स, पे किस किस बात का असर पड़ता है देख लेते हैं। आय, फैशन, रुचि या फिर किसी अन्य कारण की वजह से अगर मांग में परिवर्तन होता है तो इसे मांग में वृद्धि या कमी कहते हैं। इसको हम मांग वक्र का स्थानांतरण, शिफ्टिंग ऑफ डिमांड कर्व भी कहते हैं। इस वजह से मांग में कमी या वृद्धि उपभोक्ताओं की मांग अनुसूची बदल जाती है, जिसके परिणामस्वरूप उपभोक्ता का मांग वक्र दाईं या बाईं ओर खिसक जाता है। अब फ्रेंड देख लेते हैं मांग में वृद्धि। मांग में वृद्धि कब होती है? फ्रेंड्स, यहाँ चित्र बनाया गया है, मैंने बनाया चित्र, इसको बता रहा हूँ मैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या था, मांग वक्र डी डी था, मांग वक्र डी डी था, कीमत पी थी, ये कीमत यहाँ दर्शाई गई है, ये कीमत पी थी, यहाँ क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी दिखाया गया है, क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी। तो क्या हुआ कि आय बढ़ गई, आय हो गई इंक्रीज। जब आय बढ़ेगी तो क्या करेगी, क्या करेंगे समाज के लोग कि मांग बढ़ा देंगे, और जब मांग बढ़ जाएगी लेकिन कीमत स्थिर रहेगी, कीमत क्या रहेगी, कीमत स्थिर रहेगी, ओनली केवल और केवल आय बढ़ती है। जब आय बढ़ेगी तो क्या होगा, लोग उपभोग, जहाँ एक मतलब आलू एक किलो यूज कर रहा है कोई आदमी, पचास रुपये किलो आलू और एक किलो यूज कर रहा है। अब क्या हुआ, उसकी जो आमदनी छः हज़ार रुपये थी, कल को होगी बारह हज़ार रुपये। तो वो क्या करेगा, आलू पर उपभोग जो है वो बढ़ा देगा, उपभोग खर्च जो है वो बढ़ा देगा। तो इसका जो कर्व है, डी डी जो कर्व है वो चेंज हो जाएगा और ये D dash D dash curve बन जाएगा। तब हम कहेंगे कि मांग वक्र में वृद्धि हुई है, जो डी डी से डी डैश हो गई। तो यहाँ क्या हुआ, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव हुआ, मतलब मांग क्या हुई, बढ़ गई। अब फ्रेंड देख लेते हैं मांग में कमी। मांग में कमी कब होती है, मान लो अभी आय क्या थी, वहाँ क्या हुआ, मांग में वृद्धि हुई थी तो आय बढ़ी थी, यहाँ आय घट जाती है। और जहाँ आदमी क्यू वन खरीद रहा था वहाँ क्यू खरीदता है, वस्तु की मात्रा जो है कमोडिटी, क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी, वस्तु की मात्रा जो है वो क्यू डैश से क्यू पर आ जाता है, क्योंकि उसकी आय जो है घट जाती है। उसकी आय क्या है, घट जाती है। पहले डी डैश डी डैश मांग वक्र था, लेकिन जो नया मांग वक्र बनता है वो डी डी बनता है, क्योंकि जब कीमत बढ़ जाती है और सॉरी कीमत नहीं बढ़ती है, जब आय घटती है तो व्यक्ति के पास क्रय शक्ति कम हो जाती है। व्यक्ति के पास क्या होता है, क्रय शक्ति कम हो जाती है। और जब क्रय शक्ति, जब इंसान के पास पैसा ही नहीं होगा तो मांग बढ़ जाएगी, नहीं बढ़ेगी।
तो फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं कि मांग में परिवर्तन किस किस कारण होता है। तो मांग में जो परिवर्तन होता है उसमें आय में परिवर्तन, अभी मैं बता चुका हूँ, प्रतियोगी वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन, पूरक वस्तु की कीमत में परिवर्तन, जलवायु में परिवर्तन, फैशन एवं रुचि में परिवर्तन। मांग में परिवर्तन तथा मांग की मात्रा में परिवर्तन के अंतर को निम्न प्रकार से स्पष्ट किया जाता है। देख लेते हैं फ्रेंड्स। नंबर एक, कीमत में परिवर्तन। नंबर दो, कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों में परिवर्तन। अब जब कीमत में परिवर्तन होता है तो क्या क्या चेंज आते हैं? एक तो मांग में विस्तार हो सकता है, मान लो कीमत घट रही है तो मांग में विस्तार हो जाएगा। अब क्या होगा, मांग की मात्रा में परिवर्तन हो जाता है। अब क्या होगा, कीमत जो है मान लो स्थिर रह रही है या बढ़ रही है, घट रही है, तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो मांग बढ़ा देंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो मांग घटा देंगे। तीसरी स्थिति है मांग का संकुचन। मान लो मांग कीमत बढ़ गई तो मांग घट जाएगी, या कीमत के अतिरिक्त अन्य किसी अन्य तत्व में भी परिवर्तन होता है तो मांग में कमी या वृद्धि आती है। मांग में इसकी वजह से मांग में कमी, मांग में परिवर्तन और मांग में वृद्धि आती है। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा ज़रूर बताएँ। और मैंने ये पार्ट फर्स्ट था डिमांड का। आगे मैं कल आपको जो पढ़ाऊँगा मांग की लोच पढ़ाऊँगा, elasticity of demand, elasticity of demand. तो फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताएँ कि आज की क्लास कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत।